नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम कवर करने वाले हैं रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज के चौथे मैच के, के बारे में, जो न्यूजीलैंड वर्सेज साउथ अफ्रीका के बीच खेला जाएगा। यह match Green Park Stadium Kanpur में 12 सितंबर को सात बजकर तीस मिनट पर खेला जाएगा। दोस्तों तो हम बात करेंगे इस वीडियो में पिच रिपोर्ट्स की, ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स की, बेस्ट कैप्टन और बेस्ट यूनिक कैप्टन की, जिससे कि हम एक अच्छी टीम बनाकर अच्छी विनिंग हासिल कर सके। तो दोस्तों यहाँ पर पिच रिपोर्ट्स की बात करें तो जो Green Park Stadium की Pitch Report है, इस पर अब तक छः मैच खेले जा चुके हैं। फर्स्ट टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने एक मैच, सेकंड टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने पांच मैच जीते हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो इस पिच पर एवरेज स्कोर एक सौ इकसठ का है, हाईएस्ट स्कोर एक सौ पचानवे का। हालांकि हाईएस्ट स्कोर अब दो सौ सत्रह का हो गया, जो कि इंडिया वाले मैच में बना था। लेकिन देखा जाए तो वो भी टूटकर श्रीलंका ने जो मैच अभी खेला है, जो चल रहा है अभी मैच, उसमें दो सौ अठारह का स्कोर कर लिया, यानी कि अब इस पिच पर हाईएस्ट स्कोर दो सौ अठारह का है और लोएस्ट टोटल की बात करें तो एक सौ चौबीस का है। स्कोर पैटर्न की बात करें तो दोस्तों इस पिच पर डेढ़ सौ से नीचे एक बार स्कोर हो चुका है। हालांकि इन मैचों में आप देखेंगे ज़्यादा स्कोर पैटर्न, पिच रिपोर्ट्स ज़्यादा मदद नहीं करती। तो सीधा ही रिसेंट मैच की बात कर लेते हैं। रिसेंट मैच की बात करें तो इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच पहला मुकाबला खेला गया था, जिसमें इंडिया ने दो सौ सत्रह रन बनाए थे चार विकेट होकर, और साउथ अफ्रीका एक सौ छप्पन रन ही बना पाया था। तो दोस्तों दूसरे मैच की बात करें तो दूसरा match Bangladesh versus West Indies के बीच हुआ। इस मैच में बांग्लादेश अट्ठानवे रन पर ऑल आउट हो गया और वेस्ट इंडीज एक सौ एक रन बनाकर इस मैच को जीत गया। तीसरे मैच की बात करें दोस्तों, तीसरे मैच में दो सौ अठारह रन बने, जबकि एक ही विकेट गिरी। यानी कि अब आप देख सकते हैं कि पिच रिपोर्ट्स कोई महत्व नहीं है इन मैचों में, रोड सेफ्टी के मैचों में पिच रिपोर्ट्स को ज़्यादातर नहीं मान के चलेंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं एक मैच में स्कोर्स ज़्यादा हो रहा है, एक मैच में स्कोर्स कम हो रहा है, एक मैच में स्कोर्स ज़्यादा हो रहा है। यानी कि फिर भी देखा जाए तो थोड़ा बैटिंग करना आसान है। जो टीम, जो प्लेयर्स अच्छे हैं वो यहाँ पर हमेशा स्कोर्स करेंगे ही। तो इसी प्रकार दोस्तों आज के मैच में मेरे हिसाब से स्कोर्स जो होगा एक सौ साठ से सत्तर के आसपास होगा, क्योंकि match New Zealand versus South Africa का है। साउथ अफ्रीका तो अपना एक गेम खेल के आ चुकी है और न्यूजीलैंड अपना पहला मैच खेलेगी, तो उसी हिसाब से हम टीम बनाएंगे। तो मैं अब यहाँ पर ड्रीम इलेवन ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर विकेट्स कीपर की बात करें तो विकेट्स कीपर में मैंने एम वन वीक को लिया, जो कि ओपनिंग करेंगे और एक अच्छे बैट्समैन है। पिछले मैच में हालांकि ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाए, फिर भी एक अच्छे हैं। जबकि होपकिंस मेरे हिसाब से पाँच नंबर पर बैटिंग करेंगे, इसलिए मैंने एम वन वीक को लिया हुआ है।
बैट्समैन की बात करें तो चार बैट्समैन लिए हैं दोस्तों, क्योंकि थोड़ा एवरेज 160 से 70 के बीच होगा तो ठीक है। रोस टेलर को कंफर्म अपनी टीम में लेना है। ए पुटिक पिछले मैच में बीस बाईस रन बनाए, अच्छे प्लेयर थे। जॉन्टी रोडिक्स साउथ अफ्रीका की टीम के कप्तान है, तो चार नंबर पर बैटिंग करते तो मैंने फिर मैंने यहाँ पर एन ब्रूम को ट्राई किया हुआ है, जो कि अपना न्यूजीलैंड पहला मैच खेलेगी। तो ये प्लेयर्स हो गए दोस्तों मेरे बैट्समैन। अब बात करते हैं ऑलराउंडर की। ऑलराउंडर में मैंने तीन ऑलराउंडर्स लिए हुए हैं, जो कि एस टारिस, ए डेविस और जेन वेंडरवैथ। तो जेन वेंडरवैथ पिछले टीम में भी थे, दो विकेट्स लिए प्लस दस रन बनाए, यानी कि एक अच्छे ऑप्शन है आपके लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन भी चाहो तो बना सकते हो। फिलहाल मैंने तीन बैट्समैन लिए हैं। फिर बात करते हैं दोस्तों बॉलिंग की। बॉलर्स में बात करें तो एम नतीनी एक अच्छे बॉलर्स हैं, पिछले मैच में चारों ओवर डाले, हालांकि एक विकेट्स ली, लेकिन पिछला मैच इंडिया के खिलाफ था। इस मैच में ये आपको अच्छे खासे विकेट्स लेते हुए नजर आ सकते हैं, इसलिए आप इनको कंफर्म अपनी टीम में ट्राई करना। फिर मैंने लिया हुआ यहाँ पर एस बॉन्ड, अपना पहला मैच खेलेंगे, देखते हैं कैसा प्रदर्शन करते हैं। फिलहाल जब खेलते थे तो अच्छे बॉलर्स थे, तो इसलिए मैंने इनको अपनी टीम लिया। जे बोथा को मैंने ड्रॉप किया हुआ है पिछले मैच में, हालांकि पूरे चार ओवर डाले लेकिन विकेट्स मिली एक दो दो तीन कैचेस से पॉइंट्स आए इनके, तो बाकी मैंने ड्रॉप किया। फिर बात करते हैं एच बेनेट, बहुत ही अच्छे बॉलर्स हैं, इकोनॉमिकल बॉलर हैं, विकेट टेकिंग बॉलर हैं, अभी फिलहाल डोमेस्टिक लेवल पर खेल कर आए थे, तो इसलिए मैंने इनको अपनी टीम में ट्राई किया हुआ। फिर बात करते हैं दोस्तों टीम के प्रीव्यू की। ये दोस्तों मेरी टीम का प्रीव्यू है। कैप्टन इसमें मैंने रोस टेलर को बनाया हुआ है, वाइस कैप्टन एच बेनेट को, जो कि मेरे हिसाब से तीन से चार विकेट्स लेकर जा सकते हैं। और रोस टेलर को तो आप जानते ही हैं, जब चलते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। जैसे पिछले मैच में दिलशान ने शतक लगाया, उससे पिछले मैच में स्टुअर्ट बिन्नी ने अच्छी पारी खेली, यानी कि बैटिंग थोड़ी ही है। तो इसके हिसाब से मैंने कैप्टन रोस टेलर को और चार बैट्समैन और तीन ऑलराउंडर, तीन बॉलर्स लिए हुए हैं। तो दोस्तों ये हो गई मेरी टीम। अब दोस्तों मैं आपको ट्वेल्थ मैन एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहूँगा। सौ परसेंट ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, लेस कंपटीशन है, मैक्सिमम विनिंग के चांसेस है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, REFERL COAD है। अगर आप REFERL COAD को यूज करते हैं तो आपको 20% कैश बोनस मिलेगा, जिसको आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों एक बार एप्लीकेशन को ट्राई करना। तो दोस्तों फिर मिलते हैं आप लोगों से।